Hi friends, welcome to Info with four channel. अगर आप इस चैनल पे नए हो तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखिए। आज की रेसिपी है Gujiya. इसको कर्नाटक में करचिकाई कहते हैं और महाराष्ट्र में कानौली। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, नए रेसिपी को बनाएंगे।
आज की रेसिपी है Gujiya. इसके लिए मैंने यहाँ लिया है गुड़ का पाउडर, इलायची, काला तिल, सफ़ेद तिल भी आप ले सकते हैं, ग्रेटेड कोकोनट पाउडर, भुना हुआ चना। ये मैंने यहाँ मैदा लिया है, इसमें थोड़ा नमक डाल लीजिए। अभी आटे को गूंद लीजिए। मैंने यहाँ एक किलो आटा लिया है, आपके सारन के अनुसार आप उतना आटा लेके गूंद लीजिए। तेल डालिए उसमें थोड़ा। अभी आटे को इस तरह गूंद लीजिए, पतला मत होने दीजिए। अभी आटा यहाँ गूंद लिया है। अभी इसको एक घंटे के लिए ढक कर रखिए। अभी हम यहाँ भुना हुआ चना को पाउडर कर लिया है। अभी मैंने यहाँ एक कढ़ाई को गरम करने के लिए रखा है। अभी एक काला तिल को थोड़ा गरम कर लीजिए। इस तरह से ये भून लीजिए। अभी ग्रेटेड कोकोनट को ये भी थोड़ा भून लीजिए। अभी ये हो चुका है, इसको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। अभी इस इलायची को पाउडर कर लीजिए, उसमें थोड़ा शक्कर मिला लीजिए। अभी एक बड़ा सा बाउल लीजिए। अभी Gujiya के लिए हम सारन रेडी कर लेंगे। पहले भुना हुआ चना पाउडर को ले लीजिए।
फिर गुड़ का पाउडर, इसको भी मिला लीजिए। इन दोनों को अच्छी तरह से मिला लीजिए। अभी इसमें ग्रेटेड कोकोनट पाउडर डाल लीजिए, फिर काला तिल, अभी इलायची का पाउडर। इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह से मिला लीजिए। अभी हमारा Gujiya का सारन रेडी हो चुका है। अभी हम इसको ढक के साइड पे रख लेंगे। अभी एक घंटा हो चुका है। अभी इस आटे को हमने चार गोले बनाकर रख दिए हैं। अभी यहाँ एक बाउल में मैंने घी लिया है, इसमें थोड़ा मैदा मिक्स कर लीजिए। इसको अच्छी तरह मिला लीजिए। मैदा और घी मैंने मिला लिया है। पहले से ही हमने चार गोले करके रख लिए थे, उसमें एक लीजिए और इसको बेल लीजिए बड़ा सा। मैदा और घी मिक्स किया था उसको अब इस इसमें इस तरह लगा लीजिए। इसको चारों तरफ ऐसे अच्छी तरह से लगा लीजिए। अभी इसमें चावल के आटे को लेके ऐसे स्प्रेड कर लीजिए। अभी इसको इस तरह फोल्ड करना है।
अभी इसी तरह से इन चारों को भी बना लीजिए। अभी इसको ऐसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। अभी इन सारों को कट करके एक बाउल में मैंने यहाँ रख लिया है। अभी एक एक कर को इस तरह बेलिए। यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखा है। अभी मैंने यहाँ ये बेल लिया है। अभी सारन को लीजिए और एक बाउल में दूध लीजिए। अभी सारन को इस तरह इसमें भर लीजिए। अभी इस दूध को इस तरह लगा लीजिए, इससे वो अच्छे से चिपक जाएगा, बाहर नहीं आएगा। अभी इन सारों को ऐसे भर लीजिए। यहाँ एक बाउल पर मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है। सारन भर के यहाँ Gujiya मैंने यहाँ बना लिया है। हमारा तेल भी यहाँ गरम हो चुका है। अभी एक एक कर को तेल में डाल के तल लीजिए।
अभी इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तल लीजिए तेल में। देखिए हमारे Gujiya रेडी हो रहे हैं। इसको तेल में डालते वक्त ऐसे एज को अच्छी तरह दबा लीजिए, सारन बाहर ना निकल सके, इसका ध्यान रखिए। एजेस को अच्छी तरह प्रेस करके तेल में छोड़िए। अभी हमारा Gujiya रेडी हो चुके हैं। तो देखो यहाँ कितनी क्रंची हुई है, बहुत ही अच्छे बनते हैं ये।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिए, इससे मेरे नए वीडियो सबसे पहले आपसे आकर पहुंचेंगे।